नमस्कार दोस्तों, Sahitya Samadhan के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आज के सत्र में दोस्तों हमारा ये कहानियों के सत्र चल रहे हैं, आप सभी जानते हैं, और आज के सत्र में हम आज के दौर की यानी आधुनिक दौर की दो महत्वपूर्ण कहानियों पर बात करने वाले हैं और वे कहानियां हैं फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित तीसरी कसम और लाल पान की बेगम। आप सभी जानते हैं दोस्तों कि फणीश्वरनाथ रेणु हिंदी कथा साहित्य के एक ऐसे कथाकार हैं जिन्होंने आंचलिक कथा साहित्य की एक क्रमिक परंपरा की शुरुआत की और यही कारण है कि उनका हिंदी साहित्य जगत में अपना एक निजी स्थान है। दोनों ही कहानियां आंचलिक कहानियां हैं, ग्रामीण परिवेश से संबंधित हैं। फर्क दोनों कहानियों में बस इतना है कि तीसरी कसम ग्रामीण परिवेश के एक युवक के निश्चल प्रेम की कहानी है और दूसरी ओर लाल पान की बेगम ग्रामीण परिवेश में व्याप्त ईर्ष्या, द्वेष, राग, आत्मसम्मान, स्वाभिमान किस तरह से उतार चढ़ाव को प्राप्त करते हैं, किस तरह से ऊपर उठते हैं, नीचे गिरते हैं, टकराहट होती है, संघर्ष होते हैं, उन सब की सहज और जीवंत प्रस्तुति है लाल पान की बेगम में। दोनों ही कहानियां आंचलिक हैं, ये बात आप ध्यान में रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। सबसे पहला कार्य जो हम करते हैं हमेशा लेखक के, कथाकार के जीवन परिचय से संबंधित, तो हम सबसे पहले एक नजर डालते हैं फणीश्वरनाथ रेणु के जीवन परिचय पर। आपका जन्म 4 मार्च 1921 को हुआ और जन्म स्थान था बिहार में औरानी हिंगना गांव अररिया। ये ध्यान रखेंगे स्थान आप। प्रारंभिक शिक्षा जैसा कि उस समय हुआ करता था स्थानीय स्कूलों में ही हुआ करती थी, तो फॉरबिसगंज और अररिया बिहार के जो स्थानीय क्षेत्र थे जहां का उनका जन्म स्थान था वहीं पर उनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई। उसके बाद विराटनगर नेपाल से उन्होंने मैट्रिक शिक्षा प्राप्त की, मैट्रिक की परीक्षा पास की और इंटरमीडिएट किया आपने 1942 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय से, जो उस समय की एक बहुत ही उत्कृष्ट शिक्षण संस्था मानी जाती थी। आपका निधन 11 अप्रैल 1977 को हुआ। अब बात आती है आपके कृति परिचय की। जैसा कि मैंने कहा कि एक बात जो हमें नहीं भूलनी है फणीश्वरनाथ रेणु के विषय में, वो है कि फणीश्वरनाथ रेणु हिंदी साहित्य जगत के एक प्रमुख आंचलिक कथाकार हैं और उन्होंने उपन्यास लिखे, कहानियां लिखी और रिपोर्ताज लिखे। उपन्यासों की बात करें तो सबसे पहले नाम आता है उनके मैला आंचल उपन्यास का, जो उन्नीस में प्रकाशित हुआ और यही वो उपन्यास है दोस्तों जिससे आंचलिक उपन्यासों की परंपरा, उनका क्या सूत्रपात हुआ, क्रमिक सूत्रपात हुआ। यद्यपि थोड़ा बहुत ग्रामीण परिवेश का चित्रण पूर्ववर्ती उपन्यासों में भी मिलता है, प्रेमचंद के गोदान में भी मिलता है, लेकिन आंचलिकता का जो स्पर्श, जो जीवंत चित्र मैला आंचल में मिलता है वो उससे पहले के किसी भी उपन्यास में नहीं मिलता। यही कारण है कि आंचलिक परम उपन्यासों के लेखन की परंपरा की शुरुआत मैला आंचल से मानी जाती है। उनका दूसरा उपन्यास है परती परिकथा, जो उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ। तीसरा दीर्घ तपा 1964 में, जुलूस 1965 में, कितने चौराहे 1966 में, कलंक मुक्ति 1972 में प्रकाशित हुआ। पलटू बाबू रोड उन्नीस सौ उनासी में और राम रतन राय उनका अपूर्ण उपन्यास माना जाता है, यानी उनकी मृत्यु हो गई और वे इस उपन्यास को पूरा नहीं कर सके। अब बात आती है कहानी संग्रहों की, तो उनका सबसे पहला कहानी संग्रह ठुमरी है जो उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित हुआ। एक आदिम रात्रि की महक दूसरा कहानी संग्रह उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित हुआ। अग्निखोर 1973 में, एक श्रावणी दोपहर की धूप उन्नीस सौ चौरासी में और अच्छे आदमी 1986 में प्रकाशित हुआ। अब उन्होंने जो रिपोर्ताज लिखे उनके भी संग्रह प्रकाशित हुए, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण और उल्लेखनीय रिपोर्ताज है ऋण धल जनधल। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वे अपने विद्यार्थी काल में नेपाली क्रांति से जुड़े हुए थे, यही कारण है कि उन्होंने नेपाली क्रांति कथा नाम से रिपोर्ताजों का एक संकलन किया। वन तुलसी की गंध और श्रुत अश्रुत पूर्वे, ये उनके अन्य रिपोर्ताज संग्रह हैं। और उनकी कुछ एक प्रसिद्ध कहानियां हैं दोस्तों, उन्होंने बहुत सारी कहानियां लिखी, सभी कहानियां लगभग आंचलिक परिवेश से युक्त हैं, लेकिन उनमें से छह सात कहानियां ऐसी हैं जो उनकी कालजयी कहानियों में शुमार की जाती हैं, शामिल की जाती हैं। और इन कहानियों में है सबसे पहला नाम मारे गए गुलफाम, जो ऐसा माना जाता है कि तीसरी कसम कहानी का मूल नाम था और इस कहानी पर जो फिल्म बनी तीसरी कसम नाम से, तब से ये कहानी तीसरी कसम के नाम से ही प्रसिद्ध हो गई। आदिम रात्रि की महत्व महक उनकी दूसरी महत्वपूर्ण कहानी है जो उनकी कीर्ति का प्रमुख आधार बनी। उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं लाल पान की बेगम। लाल पान की बेगम भी उनकी महत्वपूर्ण कहानियों में शामिल की जाती है। फिर पंच लाइट और एकला चलो रे, ये कहानियां, फिर ठेस और संवदिया, ये सात कहानियां उनकी कालजयी कहानियां मानी जाती हैं, जिन्होंने उन्हें वो ख्याति, वो सम्मान हिंदी साहित्य जगत में दिया जो संभवतः एक आंचलिक कथाकार के रूप में उनसे पहले किसी अन्य व्यक्ति को या अन्य कथाकार को नहीं मिला। अब कुछ एक महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनके विषय में, रेणु जी के विषय में कुछ एक महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो हमें पता होने चाहिए। इस तथ्य की मैं चर्चा पहले ही कर चुकी हूं कि उन्नीस सौ चौवन में आपने मैला आंचल उपन्यास से हिंदी साहित्य जगत में आंचलिक उपन्यास लेखन की परंपरा की विधिवत शुरुआत की, यानी क्रमिक परंपरा यहाँ से शुरू हुई। रसप्रिया, ऐसा माना जाता है कि 1955 में प्रकाशित कहानी उनकी जो रसप्रिया है, वो उनकी वो पहली कहानी मानी जाती है जिसने रेणु को श्रेष्ठ कहानीकारों की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया। आप पद्मश्री सम्मान से भी अलंकृत किए गए। अब रेणु जैसे महान आंचलिक कथाकार के विषय में समय समय पर विद्वानों ने क्या कहा और उन्होंने किस प्रकार उनके साहित्य को लेकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की, उसके विषय में कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम जिक्र करते हैं गोपाल राय का। गोपाल राय जिन्होंने हिंदी कहानी का विकास नाम से तीन खंडों में एक श्रृंखला लिखी है पुस्तकों की, तो वे कहते हैं एक प्रसिद्ध उक्ति है, रचनाकार पर नहीं उसकी रचना पर विश्वास करो। इस पंक्ति का, ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। यहाँ कहना चाहता है कि रचनाकार एक व्यक्ति होता है और उस व्यक्ति के अच्छे और बुरे दोनों पक्ष होते हैं, व्यक्तित्व के दोनों पक्ष होते हैं, लेकिन जब वो रचनाकार किसी कृति की रचना करता है, यानी जब वो कुछ रचता है, तो उस रचना में उसका ईमानदार व्यक्तित्व यानी उसके वास्तविक व्यक्तित्व की सच्ची तस्वीर दिखाई देती है। इसीलिए गोपाल राय कहते हैं कि एक व्यक्ति के रूप में रचनाकार पर हमें उतना भरोसा नहीं करना चाहिए जितना कि उसकी रचना पर, क्योंकि रचना एक रचनाकार की, एक व्यक्ति के अंतर जगत की बिल्कुल ईमानदार और सच्ची अभिव्यक्ति होती है। इसे देखते हुए अगर हम रचना पर विश्वास करें, गोपाल राय कहते हैं कि इसे देखते हुए लाल पान की बेगम, ठेस, पंचलाइट, सिर पंचमी का सगुन, ये सभी रेणु की कहानियों के नाम है। आदि कहानियां भारतीय गणतंत्र के एक पिछड़े अंचल के, पिछड़े अंचल का मतलब है गांव, पिछड़े अंचल के ग्रामीण जीवन के त्रासद पिछड़ेपन, त्रासद यानी कष्टदायक, दुखदायक, कष्टदायी जो पिछड़ापन है, यानी इतना पिछड़ा गांव जिसकी वजह से वहां रहने वाले जो ग्रामीण हैं उनका जीवन कष्टों से भरपूर हो, दुखों से भरपूर हो, ऐसे पिछड़े हुए अंचल का और समृद्ध, लेकिन भले ही वो आधुनिकता की दृष्टि से पिछड़ा हुआ गांव है, लेकिन सांस्कृतिक दृष्टि से जो वातावरण, जो गांव बहुत समृद्ध है, ऐसे गांव की जीती जागती तस्वीरें हमें रेणु की इन कहानियों में देखने को मिलती हैं। यानी कहना चाहिए कि ग्रामीण जीवन की जो लोक संस्कृति है वो यहाँ इनकी कहानियों में अपने पूरे स्वरूप में अत्यंत सशक्त रूप में हमारे सामने प्रस्तुत हुई है। आगे चलें, अगले बिंदु पर बात करते हैं। आगे गोपाल राय लिखते हैं कि रेणु के अधिकतर पात्र, अब देखिए अभी तक हमने कहानी की विषय वस्तु पर गोपाल राय के मत को जाना। अब वे रेणु के जो पात्र हैं कथा में, कहानी में, उपन्यास में, उन सब पर अपनी क्या प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। वे कहते हैं कि रेणु के अधिकतर पात्र समाज के हाशिए पर जीने वाले लोग हैं। हाशिए पर जीने वाले लोग यानी समाज का वो वर्ग जो पिछड़ा हुआ है, दलित है, शोषित है और हर प्रकार से अभावग्रस्त और गरीबी का जीवन व्यतीत कर रहा है, उसे समाज के हाशिए पर जीने वाले लोग कहा जाता है। यानी रेणु ने अपने अपनी कहानियों में जिन पात्रों को केंद्र में रखा या जिन पात्रों को आधार बनाकर कहानियां लिखी, वे सभी समाज के पिछड़े हुए वर्ग से थे, किसी न किसी रूप में दलित थे, शोषित थे, पीड़ित थे। अब वे बात करते हैं उनकी प्रमुख कहानियों के प्रमुख पात्रों की। बोले चाहे इस कथन के संदर्भ में हम इन आगे के कथन को भी देखेंगे, चाहे रसप्रिया जो कहानी है उसका पंचकौड़ी मृदंगिया पात्र हो या उसकी प्रेमिका रमपतिया हो, ये हाशिए के पात्र हैं। तीसरी कसम का हीरामन और हीराबाई हो, ये भी हाशिए के पात्र हैं। हीरामन गाड़ी चलाता है और हीराबाई एक नर्तकी है, नौटंकी में नृत्य किया करती है। लाल पान की बेगम की बिरजू की मां हो और उसके परिवार के अन्य सदस्य हो, सभी हाशिए के पात्र हैं, सभी समाज के उपेक्षित वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं। या ठेस कहानी का सिरचन या पंच लाइट में जितने भी ग्रामीण प्रस्तुत किए गए हैं वे ग्रामीण हो, या सिर पंचमी का सगुन नामक कहानी का सिंघाय हो, ये जितने भी पात्र हैं उनकी प्रमुख कहानियों के, वे सभी पात्र समाज के उपेक्षित हिस्से से हैं, यानी समाज के उस वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं जो वर्ग समाज में उपेक्षित दृष्टि से देखा जाता है। लेकिन उपेक्षित वर्ग का होते हुए भी रेणु की खासियत क्या है? रेणु की खासियत है कि उन्होंने उन्हें अपनी मानवीय संवेदना से विशिष्ट बना दिया है, यानी उनके व्यक्तित्व के उन अनछुए पहलुओं पर उन्होंने प्रकाश डाला है, उन्हें इतनी संवेदनशीलता के साथ अभिव्यक्त किया है कि हम बरबस इन पात्रों से प्रभावित हो जाते हैं, वे हमारे हृदय में कहीं ना कहीं अपनी एक खास जगह बना लेते हैं। आगे चलें। रेणु की कहानियों की एक उल्लेखनीय विशेषता है। देखिए पात्रों की बात हो गई, अब एक और उल्लेखनीय विशेषता है, वो क्या है? उनमें चित्रित प्रेम की संवेदना। एक तीसरी विशेषता बात हो गई, एक तो आंचलिकता है यानी लोक संस्कृति का चित्र है, समृद्ध लोक संस्कृति का चित्रण है। दूसरी बात हाशिए के पात्र हैं, और तीसरी बात प्रेम की जो संवेदना है वो अन्य कहानियों से बिल्कुल भिन्न रूप में यहाँ अभिव्यक्त हुई है। इस दृष्टि से तीसरी कसम प्रेम की, बिल्कुल ध्यान देंगे इस कथन पर, तीसरी कसम प्रेम की निष्कटप यानी निष्कपट यानी छल कपट से रहित रहस्यमयी। रहस्यमयी क्यों कहा गया है प्रेम की अभिव्यक्ति को? क्योंकि वो अभिव्यक्ति स्पष्ट रूप से होती ही नहीं, केवल हृदय से हृदय तक ही सीमित रहती है, वहीं पर उमड़ती घुमड़ती रहती है, लेकिन वो विचारधारा प्रेम की जो है अभिव्यक्ति नहीं पाती, तो इसलिए उसे रहस्यमयी कहा गया है। और क्योंकि सरलता से अभिव्यक्त नहीं की जा रही है इसलिए वो जटिल भी है।
लेकिन वो शारीरिक सीमाओं से यानी भौतिकता से, वासना से कहीं ऊपर एक पवित्र अभिव्यक्ति है, इसलिए उसे उदात्त संवेदना की अभिव्यक्ति कहा गया है। और इस दृष्टि से तीसरी कसम कहानी अपनी एक समय की एक बेजोड़ कहानी है। इस कथन को आपको याद कर लेना है क्योंकि यही तीसरी कसम कहानी का मूल कथ्य है। मूल कथ्य या मूल संवेदना जिसको कहानीकार अपनी कहानी के माध्यम से अभिव्यक्त करना चाहता है उसे मूल कथ्य या मूल संवेदना कहते हैं। और तीसरी कसम के माध्यम से इसी निश्चल निष्कपट प्रेम की प्रभावशाली अभिव्यक्ति करते हैं फणीश्वरनाथ रेणु। आगे नामवर सिंह क्या कहते हैं उनके विषय में देखते हैं। नामवर सिंह लिखते हैं कि रेणु, मार्कंडेय और शिव प्रसाद सिंह की कहानियों में ग्रामीण चेतना मिलती है। ये तीनों कहानीकार दोस्तों आंचलिक कहानीकारों के रूप में जाने जाते हैं। तो वे कह, वे उन्होंने एक साधारण सा वक्तव्य प्रस्तुत किया कि मार्कंडेय, शिव प्रसाद सिंह और रेणु इन तीनों की कहानियों में ग्रामीण चेतना मिलती है, यानी इनकी कहानियों का जो मूल बिंदु है वो आंचलिक है, आंचलिकता के इर्द गिर्द ही घूमता है। अगला बिंदु, अब बात आती है कि बच्चन सिंह क्या कहते हैं फणीश्वरनाथ रेणु की कहानियों के विषय में। तो देखिए वे लिखते हैं, ग्रामांचल की तह में घुसकर उसके शब्द, रूप, रस, गंध, स्पर्श को समग्रता में चित्रित करने वाले अकेले और अद्वितीय कथाकार हैं फणीश्वरनाथ रेणु। इस कथन को ध्यान रख लेंगे, प्रश्न पूछा जा सकता है कि रेणु के विषय में यह कथन किसका है, तो ये कथन है बच्चन सिंह का। अब इस कथन का अर्थ क्या है? इस कथन का अर्थ है, जब बच्चन सिंह ये लिखते हैं कि ग्रामांचल की तह में, तो ग्रामांचल की तह में जाने का मतलब होता है कि ग्रामीण संस्कृति को गहराई से देखते हुए और उसके शब्द यानी उसकी अभिव्यक्ति, उसके सौंदर्य रूप, उसके सौंदर्य, उसकी सरसता, उसकी गंध यानी उसके अंदर जो चेतना है वो, और उसका स्पर्श जो आत्मा को अभिभूत करने वाली जो क्षमता है, यानी कुल मिलाकर एक शब्द में कहें तो किसी भी ग्रामीण अंचल की संस्कृति का जो समग्र रूप है, जिसमें उसका सौंदर्य, उसका लोक जीवन, उसकी जीवन शैली, उसके लोकगीत आदि सब कुछ शामिल है, वो सब पूरे रूप में प्रस्तुत करने वाले एक ही कथाकार हैं और वो है फणीश्वरनाथ रेणु। उन्हें प्रेमचंद का रच, प्रेमचंद का सच्चा उत्तराधिकारी कहा जा सकता है। बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है, केवल इस कथन पर भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस विद्वान ने प्रेमचंद, फणीश्वरनाथ रेणु को प्रेमचंद का सच्चा उत्तराधिकारी माना है, तो आपका जवाब होना चाहिए बच्चन सिंह। आगे वे लिखते हैं, रेणु ने बदलते हुए गाँव को, उनके बनते बिगड़ते मूल्यों को पूरी समग्रता और जटिलता में पूरी तन्मयता के साथ चित्रित किया है। इस कथन का अर्थ क्या है? इस कथन से वे संकेत कर रहे हैं कि रेणु केवल लोक संस्कृति, ग्रामीण जीवन शैली की का ही चित्रण नहीं करते, बल्कि उसमें समय के साथ-साथ बदलाव कौन-कौन से आ रहे हैं, उनको भी वो गहराई से अभिव्यक्त करते हैं अपनी कहानियों में। प्रेमचंद की कहानियों में अब क्योंकि उन्होंने प्रेमचंद का सच्चा उत्तराधिकारी कह दिया, तो इस अंतिम पंक्ति में वे प्रेमचंद और रेणु की कहानियों की तुलना कर रहे हैं। तो वे कहते हैं कि प्रेमचंद की कहानियों में किसानी लय है, यानी उनका प्रधान जो ग्रामीण परिवेश चित्रित होता है वो किसानों का परिवेश है, लेकिन रेणु की कहानियों में पूर्णिया और मिथिला के ग्राम गीतों के छंद और ध्वनि है, यानी अब लोक संस्कृति जो इस क्षेत्र की है, पूर्णिया और मिथिला के के क्षेत्र की जो लोक संस्कृति है, वो अपने पूरे के पूरे समग्र रूप में रेणु की कहानियों में अभिव्यक्त हुई है, जबकि प्रेमचंद की कहानियों में वे केवल किसानों के जीवन और उनकी संस्कृति को ही वे अभिव्यक्त करते हैं। तो यही फर्क है प्रेमचंद की कहानियों में, प्रेमचंद की आंचलिकता में और रेणु की कहानियों की आंचलिकता में। आगे चलें। तीसरी कसम में भोला ग्रामीण मूल्य एक झटके में टूट जाता है। रोमांटिक कहानी एंटी रोमांटिक हो जाती है। लाल पान की बेगम, रसप्रिया, ठुमरी आदि पर पाठक मुग्ध है। बच्चन सिंह क्या कहते हैं कि तीसरी कसम एक ऐसी कहानी है रेणु की जिसमें भोला ग्रामीण मूल्य, भोला ग्रामीण मूल्य क्या है? निश्चल ग्रामीण मूल्य। निश्चल ग्रामीण मूल्य है हृदय की गहराई से बिना किसी छल कपट के किसी के प्रति प्रेम का भाव रखना। और वो जो भोला ग्रामीण मूल्य है, जब हीराबाई ट्रेन से वापस मथुरा मोहन कंपनी में लौटती है और उसे पैसे देती है कि गर्म चादर खरीद लेना, और उससे बेलौरी बेलारी के मेले में आने का आग्रह करती है, उसे पूछती है, उस वक्त जब वो जा रही है पैसे देकर, उस समय जो प्रेम का भाव हीरामन के हृदय में जन्म ले रहा था वो एक झटके से टूट जाता है। जो कहानी अब तक प्रेम की कहानी प्रतीत हो रही थी वो कहानी एंटी रोमांटिक हो जाती है, यानी प्रेम विरोधी कहानी के रूप में उसका अंत होता है, क्योंकि जैसे ही ट्रेन रेलवे स्टेशन से गुजरती है, निकलती है, चली जाती है, वैसे ही हीरामन को अपनी पूरी की पूरी स्थिति पता चलती है और उसे लगता है जैसे उसके चारों ओर एक खालीपन, एक शून्य सा व्याप्त हो गया है। और यही इस एंटी रोमांटिक कहानी के एंटी रोमांटिक होने का प्रमाण है। लाल पान की बेगम, रसप्रिया और ठुमरी पर मुग्ध है, यानी ये भी रेणु की प्रमुख कहानियां हैं। अब बात आती है तीसरी कसम कहानी की, इसके महत्वपूर्ण तथ्यों पर बात करते हैं। सबसे पहली, पहला बिंदु है दोस्तों कि 1956 में यह कहानी रची गई। ये एक आंचलिक कहानी है, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं। ठुमरी कहानी संग्रह में संकलित है, जो उनका पहला कहानी संग्रह माना जाता है। कहानी का मूल शीर्षक ऐसा माना जाता है कि मारे गए गुलफाम था, लेकिन फिल्म बनने के बाद इसका शीर्षक रख दिया गया तीसरी कसम, और वही उसी शीर्षक से यह कहानी लोकप्रिय हुई।
1966 में तीसरी कसम नाम से इस कहानी पर फ़िल्म बनी, ये भी ध्यान रखेंगे। इसके प्रमुख पात्र हैं, नायक है हीरामन, जो नायक है और गाड़ी चलाने का काम करता है। कहानी में ज़िक्र है कि लगभग 20 वर्ष से वो गाड़ी चला रहा है। हीराबाई नायिका है, जो मथुरा मोहन कंपनी की नौटंकी में लैला की भूमिका निभाती है, एक नर्तकी है। लाल मोहर, धुन्नी राम, लहसनवा, पलटू दास अन्य प्रमुख पात्र हैं। एक सीधे साधे ग्रामीण युवक हीरामन और हीराबाई की भावनात्मक संवेदना की कहानी है, भावनात्मक जुड़ाव की कहानी है तीसरी कसम। अब कथा सूत्रों पर बात करते हैं। हीरामन 20 साल से गाड़ीवान है, जैसा मैंने आपको अभी बताया, यहीं से शुरुआत होती है कहानी की। तथा उसने उस पार मोरंग राज नेपाल से, उस पार का मतलब है नेपाल से धान और लकड़ी अपनी गाड़ी में ढोने का 20 साल तक लगातार काम किया है। कंट्रोल के जमाने में जबकि स्वतंत्रता पूर्वक अनाज को इधर से उधर नहीं लाया जा सकता था, तब भी उसने चोर बाजारी का माल इस पार से उस पार पहुँचाने का काम किया है। गाड़ी लेकिन लगातार पकड़ी जाती है चार बार, लेकिन जब पांचवी बार सीमा के इस पार तराई में जब वो उसकी गाड़ी पकड़ी जाती है और उसे दिखाई देने लगता है कि अब इस गाड़ी के बचने का कोई उपाय नहीं है, कोई संभावना नहीं है, तो बैलों की सुरक्षा की दृष्टि से हीरामन गाड़ी छोड़कर बैलों को लेकर के भाग जाता है। उसने अब और संकल्प करता है कि चोर बाजारी के माल की ढुलाई कभी नहीं करेगा। ये उसकी पहली कसम है, पहली कसम। तीसरी कसम कहानी का शीर्षक है। पहली कसम क्या खाता है हीरामन कि चोर बाजारी के कारण जब उसकी गाड़ी पकड़ी जाती है पांचवी बार और बचने का कोई उपाय नहीं है, तब वो ये कसम खाता है कि अब चोर बाजारी के माल की ढुलाई कभी नहीं करेगा। दूसरी कसम खाता है कि बाँस की ढुलाई कभी नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा बाँस की ढुलाई? ये दूसरी कसम है, दूसरी कसम, क्योंकि बाँस बहुत लंबे होते हैं और वो गाड़ी के बाहर निकले रहते हैं और निकले रहने के कारण गाड़ी हमेशा बेकाबू रहती है, यानी नियंत्रण में नहीं रहती और कभी भी कोई भी हादसा होने की संभावना निरंतर बनी रहती है। यही कारण है कि अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए वो ये संकल्प करता है कि बाँस की ढुलाई का कार्य कभी नहीं करेगा। और बाँस की ढुलाई के कार्य की न करने की जो कसम खाता है उसके साथ वो ये कह, ये भी कहता है कि बाँस की लदनी के साथ साथ खरैया शहर की लदनी भी अब वो कभी नहीं करेगा। ये दो कस्में वो खाता है, लेकिन कहानी का केंद्र बिंदु है उसकी तीसरी कसम, जिसकी चर्चा आगे पूरी की पूरी कहानी में प्रस्तुत की गई है। यानी कहानी में तीन कस्में खाता है हीरामन, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो उसकी कसम है वो है तीसरी कसम, क्योंकि यही कहानी के शीर्षक का आधार है।
कई वर्ष तक हीरामन बैलों को आधी दारी पर जोतता है, यानी जब वो खरैया गाँव की लदनी छोड़ देता है, बाँस की लदनी ना करता, नहीं करता, चोर बाजारी के माल को इधर उधर नहीं करता, तो बहुत समय तक उसे काम नहीं मिलता और वो अपने बैलों को आधी दारी पर देता है, गाड़ी में चलाने के लिए आधी दारी पर देता है। आधी दारी का मतलब यह है कि जो भी कमाई होगी उसमें से आधी बैल के मालिक को यानी हीरामन को मिलेगी और आधी गाड़ी के मालिक को मिलेगी। लेकिन इसमें भी कोई बहुत आर, उसे आर्थिक लाभ प्राप्त नहीं होता। यही कारण है कि वो निर्णय करता है कि उसे आर्थिक स्थिति में सुधार करने की आवश्यकता है, इसलिए वो दूसरी गाड़ी बनवाता है और सौ रुपए भाड़ा मिलने पर सर्कस कंपनी की बाघ गाड़ी की गाड़ीवानी करता है। यानी सर्कस हो रहा, होने जा रहा है किसी स्थान पर और वहाँ पर बाघ लेकर जाने हैं, बाघों का खेल वहाँ दिखाया जाएगा, तो ऐसी स्थिति में कोई भी गाड़ीवान खतरा मोल लेना नहीं चाहता कि बाघ की गाड़ी को लेकर जाए, क्योंकि बाघ को देखते ही बैल बिदकने लगते हैं और गाड़ी चलाने से इनकार सा कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में हीरामन अपने बैलों को समझाता है और बाघ गाड़ी की गाड़ीवानी करता है, यानी बाघों को निश्चित स्थान पर ले जाता है और उसे भाड़े के रूप में सौ रुपए मिलते हैं। इस वर्ष मथुरा मोहन नौटंकी कंपनी में लैला बनने वाली हीराबाई की गाड़ीवानी मिली और इसके बाद उसे अग, अगले वर्ष मिलती है गाड़ीवानी मथुरा मोहन नौटंकी कंपनी में जो लैला का की भूमिका निभाती है हीराबाई, उसकी उसको स्थान पर ले जाने की गाड़ीवानी उसको मिलती है। और यहीं से उसके जीवन में वो बदलाव आता है, वो मोड़ आता है जिसकी जिस संवेदनात्मक क्षण को अभिव्यक्त करने के लिए लेखक ने ये कहानी लिखी है। हीराबाई के गाड़ी में बैठने के कारण उसकी पीठ में लगातार गुदगुदी और गाड़ी में रह रहकर चंपा के फूल महकने का एहसास है। एक वो ग्रामीण युवक जिसने कभी अपने जीवन में किसी स्त्री को देखा तक नहीं, किसी स्त्री के प्रति कोई भावना, कोई संवेदना व्यक्त तक नहीं नहीं की, अनुभव नहीं की, उसने केवल स्त्री के नाम पर अपनी भाभी को देखा है जो उसकी माँ के समान है। तो ऐसी स्थिति में जब एक ऐसी स्त्री उसकी गाड़ी में बैठती है जो कि किसी नाटक कंपनी से, नौटंकी कंपनी से संबंधित है, तो उसके हृदय में हलचल मच जाती है, एक उत्सुकता उत्पन्न होती है और यही कारण है कि उसकी पीठ में निरंतर गुदगुदी होती है। पीठ में गुदगुदी होना और चंपा के फूल महकना, ये ग्रामीण परिवेश से लिए गए प्रतीक हैं जो उसके प्रेम भाव उत्पन्न होने का प्रतीक।
अभी ये केवल भाव है, संवेदना है, लेकिन बाद में धीरे धीरे विकसित होकर ये प्रेम में परिवर्तित हो जाता है। तो ये गुदगुदी और ये चंपा के फूल महकना जो प्रतीक है वो किसका है? उस गाड़ी में बैठी हुई वो जो स्त्री है, जो नाटक कंपनी में काम करती है, उसके प्रति एक भावनात्मक जुड़ाव, एक संवेदना उत्पन्न होने का प्रतीक है ये दोनों शब्द। दोनों पात्र हीरामन और हीराबाई का परिचय अपने नामों के जानकारी से होता है। दोनों के पात्र, दोनों पात्रों के नाम मिलते जुलते हैं। हीरामन को आश्चर्य होता है कि उसका नाम हीरामन है और नर्तकी का नाम हीराबाई है, तो वो सोचता है कि हीरा नाम तो केवल पुरुषों के हुआ करते हैं, फिर भला इस स्त्री का नाम हीरा कैसे है। लेकिन वो इस तरह का कोई निष्कर्ष, किसी निष्कर्ष पर इस संदर्भ में नहीं पहुंच पाता। हीराबाई उसे कहती है कि वो उसे भैया नहीं कहेगी बल्कि मीता कहकर पुकारेगी। और ये जो मीता शब्द है दोस्तों, ये मित्र का तद्भव है, यानी मित्र, मीत यानी मित्र यानी प्रिय व्यक्ति। कानपुर और नागपुर जगहों के नाम वो हीराबाई के मुख से सुनता है हीरामन, और उसे बहुत हंसी आती है कि कान और नाक के नाम पर भी जगहों के नाम रखे जाते हैं, क्योंकि वो भोला भाला एक ग्रामीण युवक है और उसे नहीं पता कि इस तरह के भी नाम स्थानों के रखे जाते हैं। हीरामन गाड़ी के पर्दे के छेद से, उसमें जिज्ञासा है कि उसने आवाज तो सुन ली लेकिन वो हीरा हीराबाई को देखना चाहता है, तो वो पर्दे, उसके जो पर्दा लगा हुआ है, गाड़ी पर्दे से चारों तरफ से ढकी हुई है, क्योंकि जनाना सवारी जा रही है और उस समय की जो ग्रामीण संस्कृति थी उसमें पर्दा बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता था किसी भी स्त्री सवारी के लिए। तो ऐसी स्थिति में पर्दे में जो छेद है उसमें से वो झांक कर हीराबाई को देखता है और ये मानता है कि उसकी, उसका, उसकी सज्जनता इसी में है कि यदि उसे बीड़ी पीनी है तो वो पूछकर अनुमति लेकर के पूछे, अनुमति लेकर बीड़ी पिए ताकि सवारी को किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। हीरामन सजनबा बैरी होए गए हमार गीत गाता है। जब हीराबाई कहती है कि तुम्हें, वो गुनगुनाता है और कहती है तुम तो बहुत अच्छा गाते हो, तब वो उसे वो ये गीत गाकर सुनाता है। प्रश्न पूछा जा सकता है कौन सा गीत गाकर सुनाया, तो सजनबा बैरी होए गए हमार, ये गीत वो गाकर सुनाता है। और हीराबाई से तारीफ सुनकर अपने गीत की, अपने गाने की, अपनी आवाज की, उसका मुंह लाल हो जाता है, यानी उसे संकोच मिश्रित लज्जा होती है का अनुभव होता है। हीरामन हीराबाई की सुरक्षा का विशेष ध्यान रखता है, क्योंकि एक जनानी सवारी है तो और ग्रामीण युवक है, जैसे ग्रामीण परिवेश में स्त्रियों की सुरक्षा का विशेष ध्यान रखा जाता है, उसी तरह से वो गाड़ी को अकेला छोड़कर नहीं जाता। अगर रास्ते में रोकता है तो आसपास देखकर सुरक्षित स्थान महसूस कर लेने पर ही गाड़ी को रोकता है। कजरी नदी के किनारे तेगछिया के पास विश्राम के लिए वो गाड़ी रोकता है, जहां पर वो उसे लगता है कि इस गाड़ी को रोकने के लिए सबसे सुरक्षित जगह है। हीराबाई को कभी उसे विश्वास नहीं होता, जब वो देखता है कि वो कितनी सुंदर है, तो उसे विश्वास नहीं होता कि कोई स्त्री वास्तव में इतनी सुंदर भी हो सकती है। तो उसे लगता है कहीं कोई ये पिशाच या चुड़ैल तो नहीं है, लेकिन जब वो देख, उसके पैरों की तरफ नजर डालता है तो देखता है कि पैर सीधे हैं। और ग्रामीण परिवेश में दोस्तों ये मान्यता होती है कि जो चुड़ैल होती हैं उनके पैर उल्टे होते हैं, तो उसे विश्वास हो जाता है कि नहीं, ये वास्तव में ही एक स्त्री है। भगवती, और कभी उसे भगवती मैया के रूप में देखता है, यानी ग्रामीण दृष्टिकोण से वो उसे देख रहा है। हीराबाई के अनुरोध पर महुआ घटवा, घटवारिन जो उसका प्रिय गीत है वो वहां उसे सुनाता है और उसकी पूरी कहानी भी साथ के साथ सुनाता जाता है। नननपुर के हाट पर वो हीराबाई को चाय पिलाता है और ये मन में सोचता है कि जो भी इस तरह की नौटंकी कंपनियों में काम करने वाली स्त्रियां होती हैं उनको समय समय पर चाय पीने की आदत होती है, ऐसा उन्होंने उसने सुना है, तो इसलिए वो हीराबाई को नननपुर के हाट में चाय पिलाता है। फारबिसगंज में उसके मित्र, जब फार-, फारबिसगंज पहुंचता है तो वो जैसे मानो उसका अपना स्थान है, तो वहां पहुंचकर उसे उसके मित्र लाल मोहर, लहसनवा, धुन्नी राम और पलट दास ये मिलते हैं। लाल मोहर का गाड़ीवान है लहसनवा और शेष सभी उनके मित्र हैं। पलट दास का हीराबाई को सिया कुमारी के, अब ये भी ग्रामीण युवक हैं तो इन्होंने भी कभी इतनी सुंदर स्त्री नहीं देखी, तो इतनी सुंदर स्त्री को देखकर पलट दास को लगता है मानो वो किसी सिया कुमारी यानी सीता जी के साक्षात दर्शन कर रहा है। हीराबाई पचास रुपए भाड़ा देकर हीरामन को रीता कंपनी में भेंट करने के लिए कहती है ताकि वो नौटंकी के पास उसके लिए बनवा सके और हीरामन और अपने मित्रों के साथ नौटंकी का फायदा उठा सके, उसका आनंद ले सके। हीरामन बहुत कठिनाई से उससे पैसे स्वीकार करता है। ये उसके हृदय की निश्चलता है, क्योंकि उसका काम क्या है, उसका काम है गाड़ी चलाना और गाड़ी वानी करने के बदले में उसे रुपया लेना ये उसका हक है। लेकिन वो इतने निश्चल और पवित्र हृदय का है और उसके मन में एक प्रेम का जो भाव उत्पन्न हो गया है उस हीराबाई के प्रति, यही कारण है कि उसे बहुत पैसा लेने में दिक्कत होती है, उनसे किराया लेने में दिक्कत होती है। लेकिन जब वो बार-बार कहती है तो वो उनसे किराया ले लेता है, लेकिन मन मार कर किराया लेता है। दस दिन इसी प्रकार वो उसी नौटंकी वाले स्थान पर रहता है और दस दिन क्योंकि उसका पास बन चुका है, हीराबाई ने पास बनवा दिया है, वो और उसके मित्र दिन भर भाड़ा ढोते हैं यानी गाड़ी से ढुलाई करते हैं और रात को अपने मित्रों के साथ वो नौटंकी का आनंद लेता है। जब कोई हीराबाई के विषय में कहीं भी ऊटपटांग शब्दों का प्रयोग करता है तो उसे अच्छा नहीं लगता। ये जो बिंदु है दोस्तों, ये स्पष्ट व्यक्त करता है कि उसके मन में गहराई तक हीराबाई के प्रति प्रेम का भाव उत्पन्न हो गया है। अचानक एक दिन लाल मोहर हीराबाई के जाने और स्टेशन पर हीराबाई की प्रति हीरा मन की प्रतीक्षा करने की सूचना देता है, यानी उसका मित्र जो लाल मोहर है वो दौड़ा दौड़ा आता है और उसे बताता है कि हीराबाई स्टेशन पर हैं और वे उसकी प्रतीक्षा कर रही हैं क्योंकि वो जा रही हैं।
हीराबाई मथुरा मोहन कंपनी में वापस जा रही हैं और बनेली मेले में हीरामन से आने का आग्रह करती हैं। ये बात आप ध्यान में रखेंगे, कौन से मेले में आने का आग्रह किया हीराबाई ने, तो वो बता रही क्योंकि अभी वो जब आई थी तो रीता कंपनी में काम कर रही थी, लेकिन पहले वो मथुरा मोहन कंपनी में काम किया करती थी, लेकिन अब वापस वे मथुरा मोहन कंपनी में लौट कर जा रही हैं। तो बनेली मथुरा मोहन कंपनी की नौटंकी होने वाली है बनौली के मेले में, तो वे हीरामन को स्टेशन पर मिलती हैं, उनको गर्म चादर खरीदने के लिए हीरामन को पैसे देती हैं और उसके बाद उससे बनेली मेले में आने का आग्रह करती हैं। हीराबाई हीरामन को गर्म चादर खरीदने के लिए रुपए देती है और हीरामन का चेहरा रुपए देखकर उतर जाता है। मनी मन वो सोचता है क्या हमेशा रुपया रुपया पैसा पैसा करती हैं। तो जब उसका उतरा हुआ चेहरा देखती हैं तो हीराबाई कहती है, महुआ घटवारिन को सौदागर ने खरीद जो लिया है गुरुजी। ये कथन बहुत महत्वपूर्ण है इस कहानी में। जो महुआ घटवारिन का गीत सुना सुनाया था हीरामन ने, उसी को आधार बनाकर उसमें महुआ घटवारिन को एक व्यक्ति ले जाता है जबरदस्ती, क्योंकि वो जो महुआ घटवारिन जो कि अपनी सौतेली माँ के अत्याचारों की शिकार थी, तो उसी बात को आधार बनाकर हीराबाई कहती है कि महुआ घटवारिन, यानी वो महुआ घटवारिन शब्द उन्होंने स्वयं अपने लिए यहाँ इस्तेमाल किया है और सौदागर है मथुरा मोहन कंपनी, तो मथुरा मोहन कंपनी ने खरीद लिया है, इसलिए उस वो विवश हैं, उन्हें अब जाना ही होगा। हीराबाई का गला भर आता है, हीरामन चुपचाप फाटक के बाहर खड़ा है, गाड़ी स्टेशन से रवाना होती है और हीरामन गांव की ओर चल पड़ता है। अब उसके लिए सब कुछ खाली है, यानी उसका हृदय खाली हो गया है, उसकी संवेदनाएं जिससे जुड़ी हुई थी, जिस स्त्री से जुड़ी हुई थी, वो संवेदनाएं अचानक झटके के साथ टूट कर बिखर गई हैं। यही कारण है कि उसे स्टेशन, अपना जीवन, आसपास का पूरा का पूरा परिवेश खाली दिखाई देता है। और यही वो बिंदु है दोस्तों जहां पर बच्चन सिंह कहते हैं कि कहानी रोमांटिक से एंटी रोमांटिक हो जाती है। इसी बिंदु पर आकर कहानी एंटी रोमांटिक होती है। हीरामन तीसरी कसम खाता है। ये कसम बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इस यही कहानी के नामकरण का शीर्षक का आधार है। तीसरी कसम खाता है कि कंपनी की औरत की लदनी नहीं करेगा। पहली चोर बाजारी के माल की लदनी नहीं करेगा, दूसरी बांस की लदनी नहीं करेगा और तीसरी कंपनी की औरत की लदनी नहीं करेगा, क्योंकि इस बार उसे जो चोट पहुंची है वो चोट उसके हृदय पर पहुंची है, उसकी भावनाओं को पहुंची है। यही कारण है कि वो संकल्प लेता है और अजीहा मारे गए गुलफाम पंक्ति के साथ कहानी समाप्त हो जाती है। अब बात आती है इस कहानी की कुछ महत्वपूर्ण पंक्तियों की, जिनके आधार पर हम इन कथा सूत्र के बिंदुओं को अच्छी तरह से जोड़ पाएंगे। घर पहुंचकर दो दिन तक, ये कौन सा प्रसंग है? ये वो प्रसंग है जब उसकी गाड़ी पकड़ी जाती है पांचवी बार और गाड़ी के छूटने का, बचने का कोई उपाय उसे दिखाई नहीं देता। तो ऐसी स्थिति में वो बैलों को लेकर भाग आता है घर की तरफ। तो घर पहुंचकर दो दिन तक बेसुध पड़ा रहा हीरामन, इतने तनाव के दौर से गुजरा था वो, तो उस बेसुध सा पड़ा रहा और होश में आते ही उसने कान पकड़कर कसम खाई थी कि अब कभी ऐसी चीजों की लदनी नहीं ला देंगे, यानी चोर बाजारी का माल तौबा तौबा। यानी पहली कसम यहां हुई कि चोर बाजारी का माल अब नहीं ला देंगे।
आज रह रहकर उसकी गाड़ी में चंपा का फूल महक उठता है, पीठ में गुदगुदी लगने पर वह अंगोछे से पीठ झाड़ लेता है। ये वो बिंदु है जब हीराबाई आकर उसकी गाड़ी में बैठी हैं और उसके मन में उनके प्रति एक कोमल भाव उत्पन्न ले रहा, उत्पन्न हो रहा है। यही कारण है कि उसे लगता है कि जैसे उसकी गाड़ी में चंपा के फूल महकने लग गए हैं और उसकी पीठ में एक गुदगुदी, एक सरसराहट सी हो रही है और वो बार-बार अपने अंगोछे से पीठ को झाड़ता है ताकि वो गुदगुदी शांत हो जाए। अगला कथन है, हीराबाई ने अपने हाथ से उसका पत्तल बिछा दिया गाड़ी पर। वो भोजन परोसती हैं हीराबाई तो वो देखता रह जाता है, उस, उस दृश्य का वर्णन है। हीराबाई ने अपने हाथ से उसका पत्तल बिछा दिया, पानी छींट दिया, चूड़ा निकाल कर दिया। इस धन है धन, धन है धन, यानी धन्य है, धन्य है। हीरामन ने देखा भगवती मैया भोग लगा रही हैं, तो यहाँ वो हीराबाई को भगवती मैया के रूप में देखता है। लाल होठों पर गोरस का स्पर्श, और जैसे ही वो चावल खाती हैं, दूध और भात खाती हैं, तो उसे लगता है मानो उनके जो लाल रंग के होठ हैं वे गोरस का स्पर्श कर रहे हैं। दूध को गोरस कहकर के संबोधित किया है यहाँ पर। ऐसे कितने सपने देखे हैं उसने। अब ढकी हुई गाड़ी है, अंदर हीराबाई बैठी हैं और जिस जिस गांव से गुजरती है वो गाड़ी, लड़के सोचते हैं कि दुल्हन इसमें जा रही है और वो ताली बजाते हैं और तरह तरह के सवाल करते हैं। तो उसे याद आता है कि किस तरह से अपने अपने विवाह और अपनी दुल्हन को लेकर के हीरामन ने सपने संजोए थे। तो उसी संदर्भ का यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है। ऐसे कितने सपने देखे हैं उसने। वह अपनी दुल्हन को लेकर लौट रहा है, हर गांव के बच्चे तालियां बजाकर गा रहे हैं, हर आंगन से झांक कर देख रही हैं औरतें। ये एक ग्रामीण युवक का बिल्कुल निश्चल सा सपना है जो वो अपने भावी जीवन के विषय में सोचता है। हीराबाई चंचल हो गई, बोली हीरामन इधर आओ अंदर, मैं फिर लौट कर जा रही हूं मथुरा मोहन कंपनी में। ये स्टेशन वो जब बुलवाती हैं हीराबाई जाते समय, उस समय का जिक्र है। वे बताती हैं कि अब वो रीता रीता कंपनी से वापस मथुरा मोहन कंपनी में जा रही है, अपने देश की कंपनी है और बनैली मेले में इसकी नौटंकी होगी, तो बनैली मेला आओगे ना, उससे पूछती हैं। यानी ये जो प्रश्न है, ये जो संवाद है, बनैली मेला आओगे ना, ये संकेत करता है दोस्तों कि हीराबाई का भी संवेदनात्मक झुकाव किसकी ओर, हीरामन की ओर। ये वो बिंदु है जहां स्पष्ट जाहिर हो जाता है कि हीराबाई भी उसके प्रति एक संवेदनशीलता अनुभव करती हैं, एक प्रेम का भाव, एक कोमल भाव अनुभव करती हैं।
हीराबाई ने हीरामन के कंधे पर हाथ रखा, इस बार दाहिने कंधे पर। फिर अपनी थैली से रुपया निकालते हुए बोली, एक गरम चादर खरीद लेना। ये स्टेशन पर जब उन्होंने बुलाया और पैसा निकाल कर दिया, गरम चादर खरीद लेना, बहुत असहज हो जाता है हीरामन और कहता है, गरम चादर का हम क्या करेंगे? यानी उसके लिए केवल और केवल इस समय प्रेम का भाव जो उसके हृदय में हीराबाई के प्रति जन्म ले रहा है वही महत्वपूर्ण है, और कोई भी संसार की चीज, कोई भी सुविधा की चीज उसके लिए महत्व रखती ही नहीं। ये है प्रेम की निश्चलता। हीराबाई का हाथ रुक गया। उसने हीरामन के चेहरे को गौर से देखा, फिर बोली, तुम्हारा जी बहुत छोटा हो गया। यानी उसका चेहरा उतर गया था, क्योंकि एक तो वो पैसा दे रही थी, और कौन पैसा देने वाली कौन थी? हीराबाई थी, जिसके प्रति भावनात्मक जुड़ाव अनुभव कर रहा था मन ही मन हीरामन। दूसरी बात, वो हमेशा के लिए उसे छोड़कर जा रही थी। तो ऐसी स्थिति में चेहरा उतरना एक स्वाभाविक सी प्रक्रिया थी एक भोले भाले युवक के लिए। तो तुम्हारा जी बहुत छोटा हो गया है, क्यों मीता? मीता यानी मित्र। महुआ घटवारिन को सौदागर ने खरीद जो लिया है गुरुजी, ये वही संवाद जो कि इस कहानी का आधार है, केंद्र है। ये महुआ घटवारिन यानी उसको मथुरा मोहन कंपनी ने अधिक पैसे देकर खरीद लिया है, इसलिए उसे जाना पड़ेगा, ऐसे ही संकेत करती हैं हीराबाई। गाड़ी हिली, हीरामन ने अपने दाहिने पैर के अंग, बहुत ध्यान देंगे कितनी बारीकी से संवेदनाओं की, हीरामन की संवेदनाओं की अभिव्यक्ति की है लेखक ने। गाड़ी हिली, हीरामन ने अपने दाहिने पैर के अंगूठे को बाएं पैर की एड़ी से कुचल लिया। कलेजे की धड़कन ठीक हो गई, यानी जैसे ही गाड़ी हिली उसका हृदय धक धक करने लगा, तेजी से धड़कने लगा। अब किस तरह से अपने उस धड़कते हुए भाव भावाकुल हृदय को नियंत्रित करे हीरामन, तो उसने क्या किया, दाहिने पैर के अंगूठे से अंगूठे को बाएं पैर की एड़ी से कुचल दिया ताकि वो अपनी वास्तविक जीवन में आ जाए, वास्तविक जगत में आ जाए। अभी जिस भावना के संसार में वो जी रहा था इतने दिनों से, उस संसार को भूल कर जो उसका सचमुच का जीवन है, जो उसका सचमुच का परिवेश है, उससे जुड़ जाए, इसके लिए ऐसा उसने किया। कलेजे की धड़कन ठीक हो गई और जैसे ही वो भावना के जगत से यथार्थ के धरातल पर आया, उसकी धड़कन जो धड़क रही थी गाड़ी के चलते ही, वो धीरे ठीक हो गई। हीराबाई हाथ की बैंगनी साफी से चेहरा पहुंचती हैं, साफी हिलाकर इशारा करती हैं, अब जाओ। आखिरी डब्बा गुजरा, प्लेटफॉर्म खाली, सब खाली, खोखले मालगाड़ी के डब्बे, दुनिया ही खाली हो गई मानो। हीरामन अपनी गाड़ी के पास लौट आया। ये वो बिंदु है दोस्तों जहां हीरामन गाड़ी के चले जाने के बाद जो खालीपन, जो शून्य उसके चारों ओर व्याप्त हो गया है, उसकी ओर संकेत कर रहा है, यानी कहानी के एंटी रोमांटिक होने का बिंदु।
एंटी रोमांटिक होने का बिंदु क्यों है? क्योंकि ये वो बिंदु है, ये वो संवाद है जहाँ उसकी प्रेम की भावनाएँ जो जन्मी थी हीराबाई के लिए, वो बिखर कर टूट, झटके के साथ बिखर कर टूट जाती हैं और कहानी में जो प्रेम का प्रवाह एक बह रहा था शुरू से, वो प्रेम का प्रवाह रुक कर इधर उधर छितर कर बिखर जाता है। इसलिए इसको एंटी रोमांटिक कहा गया है बच्चन सिंह के द्वारा। आगे चलें। उसके मन में फिर पुरानी लालसा जागी। अब रेलगाड़ी चली गई है, रेलगाड़ी के पास से ही एक सड़क बैलगाड़ी जाने के लिए कच्चा रास्ता गया है, उस पर वहाँ वो बैलगाड़ी से जा रहा है। रेलगाड़ी पर सवार होकर गीत गाते हुए जगन्नाथ धाम जाने की लालसा उसके मन में, वो कभी रेलगाड़ी में बैठा नहीं है तो उसके मन में अपनी पुरानी जो इच्छा थी वो फिर से जाग जाती है कि उसने सोचा था कि वो रेलगाड़ी पर सवार होकर गीत गाते हुए जगन्नाथ धाम की यात्रा करने जाएगा। उस बात को याद करके भी आज भी गुदगुदी लगती है उसको पीठ में। आज भी रह रहकर चंपा का फूल खिल उठता है, यानी अब भी वो हीराबाई को अपने निकट अपने हृदय में महसूस कर रहा है। एक गीत की टूटी कड़ी पर नगारे का ताल कट जाता है बार बार और उसे लगता है कि जैसे उसके जीवन की लय में अचानक रुकावट आ गई है। एक गीत की टूटी कड़ी पर नगाड़े का ताल कटना यानी जीवन की लय, जीवन की लय का मतलब क्या हुआ? आनंद में रुकावट, ये इसका प्रतीक है। शायद वह तीसरी कसम खा रहा है, कंपनी की औरत की लदनी और डैश डैश डैश, यानी तीसरी कसम है कि अब वो कंपनी की औरत की लदनी नहीं करेगा, क्योंकि इस प्रकार की लदनी, इस प्रकार की सवारी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना भावनात्मक दृष्टि से बहुत आघात पहुँचाने वाला होता है। अब बात आती है दूसरी कहानी की, लाल पान की बेगम। अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर बात करते हैं। ठुमरी कहानी संग्रह में संकलित है दोनों कहानियाँ। दोस्तों ये ठुमरी कहानी संग्रह में संकलित है। 1956 में ये कहानी लिखी गई और कहानी पत्रिका जो इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी उसके जनवरी अंक में ये प्रकाशित हुई। कहानी के केंद्र में स्त्री पात्र हैं। देखिए तीसरी कसम कहानी में स्त्री और पुरुष दोनों हैं बराबर, लेकिन यहाँ स्त्री पात्रों की प्रधानता है और यही कारण है कि कुछ विद्वान इसे स्त्री सशक्तिकरण की कहानी कहते हैं। लेकिन वास्तव में स्त्री सशक्तिकरण जिस रूप में हम आजकल पढ़ते हैं आज के कथा साहित्य में, उस तरह का कुछ यहाँ दिखाई नहीं देता। लेकिन हाँ, एक स्त्री के स्वाभिमान, उसके आत्मसम्मान की सुरक्षा की कहानी अवश्य है ये। बिरजू की माँ, चंपिया, मखनी फुआ, जंगी की पुतोहू, राधे की बेटी सुनरी, लरैना की बीवी, ये कहानी में आए सभी प्रमुख स्त्री पात्र हैं। यानी इतने सारे स्त्री पात्र इस कहानी में प्रस्तुत किए गए हैं।
पुरुष पात्रों में केवल दो हैं, बिरजू और बिरजू के बप्पा प्रमुख पात्र हैं। इसके अलावा जंगी थोड़ा बहुत आता है और उसका बेटा रंगी केवल सूच्य पात्र, दो पात्रों के संवाद से जिसकी सूचना मिलती है उसका जिक्र भी थोड़ा बहुत आता है, लेकिन प्रमुख पात्र देखें तो प्रमुख यही दो पुरुष पात्र हैं। ग्रामीण परिवेश में अब इस कहानी का कथ्य क्या है, ग्रामीण परिवेश में किस तरह से छोटी-छोटी बातों पर आपस में ईर्ष्या द्वेष हो जाता है, राग विराग हो जाता है, कभी आशा उत्पन्न होती है हृदय में, कभी छोटी सी बात पर निराशा हो जाती है, कभी आनंद से हृदय लहर उठता, लहरा उठता है तो कभी दुख उसे आकर घेर लेता है। इन सारी विपरीत परस्पर विरोधी स्थितियों का बहुत ही सुंदर चित्र यहाँ लाल पान की बेगम में प्रस्तुत किया गया है। बिरजू की माँ कहानी की नायिका है, ध्यान देंगे, और वही लाल पान की बेगम है। अब इस प्रतीक को समझ लीजिए, ये प्रतीकात्मक शीर्षक है, कहानी आंचलिक है लेकिन इसका शीर्षक प्रतीकात्मक है। लाल पान की बेगम क्या होती है, जब ताश खेलते हैं उसमें दोस्तों, उसमें एक पान के पत्ते होते हैं और उसमें पान का इक्का सबसे बड़ा इक्का माना जाता है। जिसके पास पान का इक्का होता है उसे कोई नहीं हरा सकता, ऐसा उस खेल में माना जाता है। तो उस पत, उस लाल पान की जो बेगम होती है वो बहुत ही प्रभावशाली होती है, जिसके पास बेगम आ जाए उसे पराजित करना नामुमकिन होता है। यानी लाल पान की बेगम एक प्रभावशाली स्त्री जो कि केंद्र में रहती है सबके, उस प्रभावशाली स्त्री का प्रतीक है लाल पान की बेगम, और वो प्रभावशाली स्त्री इस कहानी में है बिरजू की मां। नारी के स्वाभिमान और आत्मसम्मान की चाह की अभिव्यक्ति है। भले ही बिरजू की मां एक साधारण परिवार से है, लेकिन उसके अंदर आत्मसम्मान और स्वाभिमान की भावना कूट-कूट कर भरी हुई है। हृदय से वो बुरी नहीं है, लेकिन वो अपने स्वाभिमान को किसी भी स्थिति में आहत होते नहीं देख सकती। अब कथा के सूत्रों पर बात करते हैं। कहानी जहां शुरू होती है तो शुरुआत में बताया, बताते हैं कहानीकार कि बिरजू की मां क्रोधित है, क्रोध से शुरू होती है, बिरजू की मां के क्रोध से कहानी शुरू होती है। बिरजू उनका जो बेटा है जिसके नाम पर उन्हें बिरजू की मां कहकर पुकारा जा रहा है, वो शकरगंदी और गुड़ खाने की जिद करता है और उसकी जो बेटी है, बिरजू की मां की बेटी यानी बिरजू की बहन चंपिया, वो कुछ सामान लेने के लिए दुकान पर गई है लेकिन अभी तक लौटी नहीं है। तो मां को ये भी क्रोध का, मां के क्रोध का एक कारण ये भी है कि इतना समय हो गया और अभी तक वो लौटी नहीं है। दूसरी ओर एक बकरा बंधा हुआ है, वो कुकुरमाछी यानी कुकुरमाछी यानी कुत्ते के शरीर में जो कीड़े लग जाते हैं, जो मक्खियां लग जाती हैं, उसके लिए यहाँ शब्द आया है कुकुरमाछी। ये ग्रामीण आंचलिक शब्द है। वो उसे परेशान कर रही है तो इसके कारण उसने भी आतंक मचा रखा है और वह भी, वह भी बिरजू की मां के क्रोध का एक कारण है। मखनी बुआ, वो क्रोध से भरी हुई है और वो एक मिट्टी का ढेला उठाती है बकरे की तरफ मारने के लिए, लेकिन इसी बीच पड़ोस में रहने वाली जो मखनी बुआ हैं, जो अकेली है इस पूरी दुनिया में, वो उससे नाच देखने जाने की बात, बलरामपुर में कोई नाच होने वाला है, उस नाच को देखने जाने की बात छेड़ देती है और उसका क्रोध सातवें आसमान पे पहुंच जाता है। और वो क्या कहती है, कि जिसके आगे पीछे कोई नहीं होता, यानी जो ज़िंदगी में अकेला होता है, जिसका कोई परिवार नहीं होता, वही नाच में देखने जाने की बात सोच सकता है। और ये व्यंग्य था मखनी बुआ पर, क्योंकि वे इस दुनिया में अकेली हैं। तो मखनी बुआ को ये बात चोट पहुँचा देती है, आहत कर देती है और वो जब पानी भरने आई स्त्रियाँ हैं, उनसे बिरजू की माँ के इस व्यवहार की शिकायत करती हैं, ज़िक्र करती हैं और वो कहती हैं कि आठ दिन पहले ही बिरजू की माँ ने सबसे कहा था कि बिरजू के बप्पा ने कहा है कि बैलगाड़ी पर बिठाकर बलरामपुर का नाच दिखा लाऊँगा और इसीलिए मखनी बुआ कहती है कि उसी बात का हवाला देकर मैंने उनसे पूछा कि नाच देखने नहीं जा रही हो क्या, तो उसने मुझे इस तरह का जवाब दिया। इसी बीच जंगी की पुतोहू जो पानी भरने के लिए आई है, पुतोहू का अर्थ है बेटे की पत्नी। जंगी की जो पुतोहू है वो बिरजू की माँ पर कटाक्ष करती है और उसे लाल पान की बेगम कहकर के संबोधित करती है। उधर बिरजू के बापू निरंतर कोशिश कर रहे हैं कि गाड़ी मिल जाए ताकि वे अपने परिवार को बलरामपुर का नाच दिखाने ले जा सकें, लेकिन कोयरी टोले की गाड़ी उन्हें नहीं मिलती। जिस गाड़ी को वो लेना चाहते हैं वो गाड़ी उन्हें नहीं मिलती, इसलिए वे मलदैया टोली के मियाँ जान की गाड़ी लेकर आने की योजना बनाते हैं। बिरजू की माँ उधर प्रतीक्षा कर रही है कि पति अभी तक गाड़ी लेकर लौटे नहीं, तो उनका जो क्रोध पहले से चल रहा था वो और अधिक सातवें आसमान पर पहुँच जाता है और वो सारे काम छोड़कर, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे सपने सजाए थे कि जब वे गाड़ी में बैठ कर के नाच देखने बलरामपुर जाएँगी तो वो ये बनाएँगी वो बनाएँगी, मीठी मीठी पूरी बनाने की बात उन्होंने की थी। तो अब वे सारा काम ऐसा का ऐसा छोड़कर सो जाती हैं, यानी नाराज होकर लेट जाती हैं। जब बच्चे चंपिया और बिरजू दोनों माँ को ना, नाराज़ होकर लेटते देखते हैं कि वो कोई तैयारी नहीं कर रही मेले में जाने की, नाच देखने जाने की, तो चंपिया की आँखों में पूरा का पूरा वो दृश्य घूम उठ जाता है जो माँ ने उससे वादा किया था बलरामपुर में नाच देखने जाने के लिए। और उसका ज़िक्र है कि चंपिया की आँखों में बलरामपुर के नाच के दिन माँ की मीठी रोटी बनाने, उसे छींट की साड़ी पहनाने और बिरजू को पैंट पहनाकर बैलगाड़ी से ले जाने की बात याद आती है। और उसे लगता है क्योंकि अब माँ नाराज़ हो गई है, बापू अभी तक लौटे नहीं है, तो संभव है कि वे गाड़ी में बैठकर अब बलरामपुर का नाच देखने नहीं जा सकेंगे। और एक बाल मन जब अपनी उन उम्मीदों को अधूरा होते हुए महसूस करता है तो उसकी आँखों में स्वाभाविक रूप से आँसू आ जाते हैं। यानी बाल मनोविज्ञान की भी ग्रामीण परिवेश के बच्चों के सपने कितने छोटे-छोटे होते हैं, कितने संवेदनशील होते हैं, वो इसका ज़िक्र, इसका चित्रण यहाँ पर कहानीकार ने किया है। आगे चलते हैं। बिरजू भी उदास, दूसरी ओर बिरजू भी उदास है क्योंकि उसने भी वो सपने देखे हैं बलरामपुर का नाच देखने जाने के, गाड़ी में बैठकर खासतौर से। तो ग्रामीण परिवेश में किस तरह से बच्चे भगवान को मनाया करते हैं उसका यहाँ पर बहुत सुंदर चित्रण किया गया है। तो वो कह, कहानीकार लिखते हैं बिरजू भी उदास है और मन ही मन क्या करता है, इमली पर रहने वाले जिन बाबा, ऐसा ऐसी मान्यता है गाँव में कि इमली के पेड़ पर कोई जिन बाबा रहते हैं, तो वो हाथ जोड़कर जिन बाबा को कहता है कि अगर बलरामपुर मैं गाड़ी में बैठकर जा पाया तो मैं, मैंने अपने हाथ से जो बैंगन का पौधा लगाया उस पर जो पहला बैंगन आएगा उसे मैं आपको समर्पित करूँगा, आपको चढ़ाऊँगा।
जैसे हम सब अक्सर कभी-कभी कहा करते हैं कि हमारा ये काम हो गया तो सवा रुपए का प्रसाद चढ़ाएंगे, ग्यारह रुपए का प्रसाद चढ़ाएंगे, उसी तरह से वो ग्रामीण बच्चा अपने हाथ से लगाए हुए बैंगन के पौधे का पहला बैंगन जिन बाबा को चढ़ाने के लिए संकल्प लेता है। सर्वे के दौरान अब बात आती है, बिरजू की मां तरह-तरह से करवटें बदलती हुई सोच रही है कि आखिर ग्रामीण परिवेश में उसके प्रति, उसके परिवार के प्रति ईर्ष्या का कारण क्या है। तो वो ये नतीजे पर पहुंचती है कि सर्वे के कारण बिरजू के पिता को जो पांच बीघा जमीन मिली, ध्यान दे लेंगे कितनी जमीन मिली, पांच बीघा जमीन मिली, उसके कारण बिरजू का परिवार ग्रामीण ईर्ष्या का शिकार हो गया है। बिरजू के पिता के गाड़ी न लेकर आने पर वह गांव में हंसी की पात्र। अब क्योंकि वो आत्मसम्मान से युक्त एक स्वाभिमानी स्त्री है तो उसे लगता है कि उसने सारे गांव में ये बात फैला दी कि वो गाड़ी में बैठकर बलरामपुर का नाच देखने जाएगी, लेकिन गाड़ी लेकर उस बिरजू के पापा आ ही नहीं रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में सभी लोग, गांव की सभी ग्रामीण स्त्रियां उसका मजाक उड़ाएंगी, जो कि उसके आत्मसम्मान पर गहरी चोट होगी और वो किसी भी स्थिति में अपने स्वाभिमान, अपने आत्मसम्मान को दांव पर लगते देख नहीं देखना चाहती। और ये सोच सोच कर बिरजू की मां की नाराजगी और ज्यादा बढ़ने लगती है। अंततः इसी बीच जब नाराजगी बहुत सातवें आसमान पर पहुंच गई है, बिरजू के बप्पा आ जाते हैं गाड़ी लेकर और परिवार में आनंद की लहर व्याप्त हो जाती है। गाड़ी में जगह है तो बिरजू की मां चाहती है कि जो लोग गांव की और स्त्रियां नहीं जा पाई हैं वे भी बलरामपुर नाच में देख नाच देखने चलें गाड़ी में बैठकर। तो वो बिरजू की मां जंगी की पुतोहू, जो उसे लाल पान की बेगम कहकर कटाक्ष करती है, उसे साथ में लेती हैं, लारेना की पत्नी को लेती हैं, राधे की बेटी सुनरी को भी साथ ले जाती हैं। बिरजू की मां जो कि बाइस्कोप के गीत से बहुत नफरत करती हैं, उस समय इतनी खुश हैं कि वो गाड़ी में बैठकर चंपिया से कहती हैं कि तू बाइस्कोप का गाना सुना जो उसने जंगी की पुतोहू से सीखा है, क्योंकि वो स्टेशन के पास थोड़े से शहरी से क्षेत्र में रहने वाली लड़ वहां की लड़की है जिसका विवाह इस गांव में हुआ है। तो ऐसी स्थिति में उसे बाइस्कोप के गीत याद हैं, तो बाइस्कोप का गाना गाने के लिए वो चंपिया से अनुरोध करती हैं। उनके व्यक्तित्व का ये बदलाव कि एक कुछ समय पहले वो डांट रही थी घर पर चंपिया को बाइस्कोप का गाना सीखने के लिए, लेकिन अब वो स्वयं कह रही हैं कि बाइस्कोप का गीत सुना। इसका मतलब है कि अब उनके हृदय में आनंद और उल्लास का भाव उत्पन्न हो रहा है। उस समय वे क्रोध में थी, क्यों? क्योंकि उनका स्वाभिमान दांव पर लगा हुआ था, लेकिन इस समय उनका स्वाभिमान पूरी तरह से सुरक्षित है, आत्मसम्मान सुरक्षित है, उनके हृदय में आनंद की लहरें उठ रही हैं। यही कारण है कि वो चंपिया से बाइस्कोप का गाना सुनाने की बात करती हैं। बिरजू की मां का जंगी की पुतोहू को प्रशंसा भरी दृष्टि से देखना, जिस जंगी की पुतोहू के कटाक्ष उनको भीतर तक आहत कर रहे थे, चोट पहुँचा रहे थे, उन्हें ही अब वो प्रशंसा भरी दृष्टि से देखती है और क्योंकि वो उनको लाल पान की बेगम कहा करती थी और स्वयं को लाल पान की बेगम के रूप में देखकर संतुष्ट होती हैं। क्यों? क्योंकि लाल पान की बेगम का मतलब हुआ केंद्र में रहने वाली, ग्रामीण परिवेश के केंद्र में रहने वाली स्त्री, यानी प्रभावशाली स्त्री। तो अपने आप को प्रभावशाली स्त्री के रूप में गाँव में देखकर वे संतुष्ट होती हैं क्योंकि उनका स्वाभिमान, उनका आत्मसम्मान संतुष्ट होता है। अब महत्वपूर्ण पंक्तियों पर नजर डालते हैं। पड़ोसिन मखनी फुआ की पुकार सुनाई पड़ी। कहानी की शुरुआती पंक्तियाँ हैं। क्यों बिरजू की माँ नाच देखने नहीं जाएगी क्या? बिरजू की माँ के आगे नाचना और पीछे पगैया न हो तब न फुआ। ये वही कथन है कि जिसके कोई भी नहीं होता आगे पीछे, यानी जो दुनिया में अकेला होता है वही उन्मुक्तता से, स्वतंत्रता से किसी भी वक्त उठकर नाच देखने जा सकता है। दूसरा संवाद है, मखनी फुआ नीम के पास झुकी कमर से खड़ा उतार कर पानी भरकर लौटती पनभरियों में बिरजू की मां की बहकी हुई बात का इंसाफ करा रही थी। पनभरियों यानी पानी भरने वाली स्त्रियाँ, उनसे बिरजू की मां की बहकी हुई बात का इंसाफ करा रही थी। इस बात को हम आगे अच्छी तरह से समझ लेंगे। इंसाफ कराने का मतलब यह है कि बिरजू की मां ने जो ये कड़वे वचन उनसे बोले, ये कितने उचित हैं इस बात को, कितने अनुचित हैं इस बात की को तराजू में, न्याय के तराजू में तोल रही थी मखनी बुआ। वे कहती हैं, जरा देखो तो इस बिरजू की मां को, चार मन पाट का पैसा क्या हुआ। पाट का मतलब है जूट, पटसन, धरती पर पाँव ही नहीं पड़ते। निसाफ करो, निसाफ का मतलब है इंसाफ करो, यानी उन पानी भरने वाली स्त्रियों से न्याय करवाती हैं। खुद अपने मुँह से आठ दिन पहले से ही गाँव की अली गली में बोलती फिरी है। हाँ, इस बार बिरजू के बप्पा ने कहा है बैलगाड़ी पर बिठाकर बलरामपुर का नाच दिखा लाऊँगा। बैल अब अपने घर है तो हजार गाड़ी मंगनी मिल जाएँगी, यानी मांगने से गाड़ी की व्यवस्था हो जाएगी, बैल अपने पास है ही। तो ये पूरा का पूरा कथन वो उन पानी भरने वाली स्त्रियों को सुनाती हैं। आगे चलिए। जंगी की पुतोहू ने बिरजू की मां की बोली का स्वाद लेकर कमर पर घड़े को संभाला और मटक कर बोली, चल दीदिया चल, इस मोहल्ले में लाल पान की बेगम बसती है। बहुत ही महत्वपूर्ण संवाद है। किसने किससे कहा? जंगी की पुतोहू ने मखनी बुआ से कहा, चल दीदिया चल, यानी दीदी चल, इस मोहल्ले में लाल पान की बेगम बसती है। तीन साल पहले सर्वे कैंप के बाद गाँव की जलन डाही औरतों ने, यानी ईर्ष्या करने वाली औरतों ने एक कहानी गढ़ के फैलाई थी कि चंपिया की मां के आँगन में रात भर बिजली बत्ती झुकझुकाती थी, यानी कोई गैर पुरुष आते थे सर्वे के दौरान, ऐसी अफवाह फैलाई गई थी और उन गैर पुरुषों के घर में आने के कारण ही उन्हें पाँच बीघा जमीन मिल गई, ऐसी बात वहाँ फैलाई गई थी। चंपिया की मां आँगन में नाक वाले जूतों की छाप घोड़े घोड़े की टाप की तरह, इस तरह की तरह तरह की अफवाहें फैली थी जो कि उससे चोट पहुंचाती हैं। किसको? बिरजू की मां के हृदय को। जलो जलो और जलो, चंपिया की मां के आँगन में चांदी जैसे पाट सूखते देखकर जलने वाली सब खलिहान पर सोलोरी सोनोली औरतें धान के बोझों को देखकर बैंगन का भुरता हो जाएँगी। ये बिरजू की माँ का कथन है। वे सोच रही हैं कि तुम मुझसे ईर्ष्या करते हो क्योंकि मेरे पास खेती है, मेरे घर में, मेरे घर के आंगन में पटसन सूखता है और अगर तुम जलते हो तो जलो। एक महीना पहले से ही मैया कहती थी, बलरामपुर के नाच के दिन मीठी रोटी बनेगी, चंपिया छीट की साड़ी पहनेगी, बिरजू पैंट पहनेगा, बैलगाड़ी पर चढ़कर चंपिया की भीगी पलकों पर एक बूंद आंसू आ गया। इसका जिक्र हम कर चुके हैं, चंपिया का सोचना है, यह आत्मकथ्य है उसका। बिरजू का दिल भर आया, उसने मन ही मन इमली पर रहने वाले जिन बाबा को एक बैंगन कबूला, यानी बैंगन चढ़ाने का संकल्प किया। गाछ का, गाछ यानी पौधा, गाछ का सबसे पहला बैंगन उसने खुद जिस पौधे को रोपा है, जल्दी से गाड़ी लेकर बप्पा को भेज दो जिन बाबा। एक मासूम बच्चे की पुकार की अभिव्यक्ति है यहाँ। पांच बीघा जमीन क्या हासिल की है बिरजू के बप्पा ने, गांव की भाई खोखियों की आंखों में किरकिरी पड़ गई है। ये बिरजू की मां का कथन। ढिबरी की रोशनी में धान की बालियों का रंग देखते ही, जब गाड़ी लेकर आते हैं बिरजू के बप्पा तो जो खेत है उसमें धान की बालियां उगाई हैं और वो धान की बालियां पूरी तरह से पकने को तैयार खड़ी हैं, तो धान की बालियां लेकर आते हैं और उन बालियों का, खिली हुई पकी हुई बालियों का रंग देखते ही बिरजू की मां के मन का सारा मैल दूर हो जाता है। एक कृषक परिवार का हृदय किस बात से आतंक, आनंदित होता है, इस बिंदु को यहाँ बहुत गहराई से अभिव्यक्त किया है दोस्तों। वो कहते हैं कि एक किसान का परिवार है तो खेती को पल्लवित होते, पुष्पित होते देख, अपनी फसल को लहराते देखकर जो आनंद की लहरें एक किसान परिवार के हृदय में उठती हैं, वो आनंद उन्हें किसी अन्य वस्तु से नहीं मिलता। और यही कारण है कि जो इतनी क्रोधित है, क्रोध में भरी हुई है बिरजू की माँ, धान की बालियों का रंग देखते ही उसके मन की सारी नाराजगी दूर हो जाती है। धानी रंग उसकी आंखों में उतरकर रोम रोम में घुल गया, यानी पूरा का पूरा शरीर उसका आनंद की लहरों से दोलायमान होने लगता है। बिरजू की मां ने असली रूपा का मांग टीका पहना है आज पहली बार, और अब बिरजू की मां तैयार हो रही है बलरामपुर का नाच देखने जाने के लिए, तो रूपा का मांग टीका यानी चांदी का मांग टीका पहली बार पहना है, यानी सज रही है। गाड़ी जंगी के पिछवाड़े पहुंची। अब रूप, क्योंकि बिरजू की मां चाहती है कि जो भी स्त्रियां रह गई हैं गांव में नाच देखने जाने से, उन सबको साथ में लेकर चले, तो गाड़ी जंगी के पिछवाड़े पहुंची, यानी घर के पीछे के हिस्से में पहुंची। बिरजू की मां ने कहा, जरा जंगी से पूछो ना, उसकी पुतोहू ना, नाच देखने चली गई क्या? तो जंगी धूर ताप रहा था, बोला क्या पूछते हो, रंगी यानी उसका बेटा यानी जंगी की पुतोहू का पति बलरामपुर से लौटा ही नहीं, पुतोहिया नाच देखने कैसे जाए। आसरा देखते देखते उधर गांव की सभी औरतें चली गईं और जंगी की जो पुतोहू है अपने पति के न लौटने के कारण, क्योंकि नाच देखने नहीं जा रही है, तो जोर जोर से रो रही है। ये बात देखकर बिरजू की माँ का हृदय भर आता है और उससे कहती है कि जल्दी तैयार होकर आ जाए और गाड़ी से हम नाच देखने जाएँगे। बिरजू के बाप ने घूंघट में झुकी दोनों पुतोहुओं को देखा, उसे अपने खेत की झुकी हुई बालियों की याद आई। ये कथन क्यों मैंने यहाँ लिखा है दोस्तों? देखिए, ये कथन इसलिए लिखा कि एक कृषक, एक ग्रामीण परिवेश का व्यक्ति अगर किसी चीज को देखता है तो उसके जहन में, उसके हृदय में हमेशा अपने खेत, खलिहान और फसलें ही होती हैं। यही कारण है कि जो नई नवेली पुतोहू जब गाड़ी में बैठती हैं तो उसे वो झुकी हुई, लाज शर्म से झुकी हुई घूंघट में होती हैं, तो उन्हें देखकर उसे अपने खेत में जो धान की झुकी हुई बालियां थी उनका स्मरण हो आता है। ठीक ही तो कहा है उसने, बिरजू की माँ बेगम है, लाल पान की बेगम। ये बिरजू की माँ का कथन है। यह तो कोई बुरी बात नहीं। जो बात उसे कटाक्ष के समान लग रही थी पानी भरते वक्त जब जंगी की पुतोहू ने कहा था, वही बात अब क्योंकि उसका आत्मसम्मान संतुष्ट हो गया, स्वाभिमान संतुष्ट हो गया, तो वो बात उसे अब बुरी नहीं लग रही। अब उसे लग रहा है कि ये बात तो उसके लिए बहुत अच्छी है। तो वो कहती है कि बिरजू की माँ बेगम है, लाल पान की बेगम, यह तो कोई बुरी बात नहीं। हाँ, वह सचमुच लाल पान की बेगम है, यानी स्वाभिमान और आत्मसम्मान के सुरक्षित रहने का भाव। अगला कथन, बिरजू की मां ने अपनी नाक पर दोनों आंखों को केंद्रित करने की चेष्टा करके अपने रूप की झांकी ली। लाल साड़ी की झिलमिल किनारी, मंग टीका पर चांद। बिरजू की मां के मन में अब कोई लालसा नहीं, उसे नींद आ रही है। ये कथन क्या है? अब कोई लालसा नहीं, एक ही लालसा थी कि वो बलरामपुर नाच देखने जाए। ग्रामीण परिवेश के छोटे-छोटे सपने किस कदर हृदय से जुड़े हुए होते हैं, इस बात की अभिव्यक्ति यहाँ पर कथाकार ने की है, रेणु ने की है। और वे कहते हैं अंत में, कहानी का अंतिम चरण है ये, कि अब कोई लालसा नहीं, पूरी तरह से संतुष्ट है बिरजू की माँ। क्यों? क्योंकि गाड़ी से सबको लेकर के जा रही है नाच देखने बलरामपुर और उसे नींद आ रही है। ये नींद आना संतुष्टि का प्रतीक है। जब व्यक्ति असंतुष्ट होता है तो उसे नींद नहीं आती, लेकिन जब संतुष्ट होता है, चारों तरफ से सुकून में होता है, तो उसे नींद आती है। यानी ये नींद आना संतुष्टि का प्रतीक है। अब दोस्तों बात आती है इन दोनों कहानियों पर आधारित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो चलिए, पहला प्रश्न है, तीसरी कसम कहानी में चित्रित है। यूजीसी NET 2020 में यह प्रश्न पूछा गया। ये स्थानों के नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन से स्थानों का जिक्र तीसरी कसम में हुआ है वो हमें चुनना है। पहला है फॉरबिसगंज, दूसरा है औराही हिंगना, तीसरा है चेथरिया पीर और चौथा है सिरपुर बाजार। तो हम देख चुके हैं दोस्तों के फॉरबिसगंज का जिक्र है और सिरपुर बाजार का जिक्र है। और कूट में दूसरा, तीसरा, पहला, दूसरा, पहला, चौथा, पहला और चौथा, यानी सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आंसर होगा सी।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी ठुमरी कहानी संग्रह में नहीं है? यूजीसी NET 2020 में यह प्रश्न पूछा गया। आदिम रात्रि की महक, पंचलाइट, तीसरी कसम या रसप्रिया। तो दोस्तों पंचलाइट, तीसरी कसम और रसप्रिया ये तीनों कहानियां ठुमरी कहानी संग्रह में है, लेकिन आदिम रात्रि की महक उनका एक स्वतंत्र कहानी संग्रह ही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए। अगला प्रश्न, रेणु की कहानियों की प्रमुख डैश डैश विशेषता है। छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर 2014 में प्रश्न पूछा गया। अस्तित्ववादी चिंतन, भावात्मक त्रिकोण, विस्थापन का दर्द या ग्रामीण जीवन की सरसता। तो बहुत ही सरल है आपके लिए, हम इतने विस्तार से पढ़ चुके हैं। डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। ग्रामीण जीवन का सरस चित्रण रेणु की कहानियों में देखने को मिलता है, क्योंकि उनकी कहानियां कैसी हैं? आंचलिक कहानियां हैं। आगे चलें, तीसरी कसम कहानी में गाड़ीवान ने कौन सा सामान न लादने की कसम नहीं खाई? ध्यान देंगे, न लादने की कसम नहीं खाई। यूजीसी NET 2019 में यह प्रश्न पूछा गया। ए कंपनी की औरत, बी दुल्हन की डोली, सी चोर बाजारी का सामान और डी बांस। तो हम पढ़ चुके हैं कंपनी की औरत की कसम खाई कि नहीं ले जाएगा, चोर बाजारी का सामान नहीं ले जाएगा और बांस नहीं ले जाएगा, लेकिन दुल्हन की डोली नहीं ले जाएगा, ऐसी कोई कसम उसने नहीं खाई। तो आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कहानी संग्रह फणीश्वर नाथ रेणु का नहीं है? यूजीसी NET 2015 में प्रश्न पूछा गया। आदिम रात्रि की महक, अग्निखोर, अच्छे आदमी, गरीबी हटाओ। तो दोस्तों ये तीनों कहानी संग्रह फणीश्वरनाथ रेणु के हैं, उनके कृति परिचय में हम पढ़ चुके हैं, लेकिन गरीबी हटाओ रेणु का नहीं बल्कि रविंद्र कालिया का कहानी संग्रह है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी। अगला प्रश्न, तीसरी कसम फिल्म किस लेखक की कहानी पर बनाई गई थी? प्रेमचंद, फणीश्वरनाथ रेणु, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जैनेन्द्र कुमार। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, बहुत ही आसान है, आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, फणीश्वरनाथ रेणु के विषय में निम्नलिखित में से असंगत कथन है। ए, रेणु ने प्रमुखतः कहानी, उपन्यास और रिपोर्ताज लिखे। रेणु एक प्रगतिवादी उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध है। रेणु ने उन्नीस सौ चौवन में मैला आंचल उपन्यास से आंचलिक उपन्यास लेखन की क्रमिक परंपरा का सूत्रपात किया। ऋण दल, ऋण जल धन जल उनका प्रमुख रिपोर्ताज संग्रह है। तो देखिए पहला कथन है कहानी, उपन्यास और रिपोर्ताज लिखे, बिल्कुल सही है। रेणु एक प्रगतिवादी उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध है, ये कथन गलत है। तो यही कथन असंगत कथन है क्योंकि वे प्रगतिवादी नहीं बल्कि आंचलिक उपन्यासकार हैं। रेणु ने उन्नीस सौ चौवन में मैला आंचल से आंचलिक उपन्यास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किया, यह भी सही है। और ऋण जल धन जल उनका प्रमुख रिपोर्ताज संग्रह है, यह भी कथन सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी।
अगला प्रश्न, फणीश्वरनाथ रेणु की तीसरी कसम और लाल पान की बेगम कहानियाँ उनके किस संग्रह में संकलित हैं? ठुमरी, आदिम रात्रि की महक, अग्निखोर या अच्छे आदमी? तो दोनों कहानियाँ ठुमरी कहानी संग्रह में संकलित हैं। इस बात को हम अच्छी तरह से पढ़ चुके हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए। अगला, ग्रामांचल की तह में घुसकर उसके शब्द, रूप, रस, गंध, स्पर्श के समग्रता में चित्रित करने वाले अकेले और अद्वितीय कथाकार हैं फणीश्वरनाथ रेणु। उन्हें प्रेमचंद का सच्चा उत्तराधिकारी कहा जा सकता है। रेणु के संबंध में यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, नामवर सिंह, बच्चन सिंह या डॉक्टर नगेंद्र? तो दोस्तों सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि बच्चन सिंह ने यह मत व्यक्त किया है रेणु के संदर्भ में, तो आंसर होगा इसका सी। अगला प्रश्न, तीसरी कसम कहानी के विषय में असत्य कथन है। एक आंचलिक कहानी है। इस कहानी में भोले भाले ग्रामीण युवक हीरामन के निश्चल प्रेम का जीवंत चित्र है। इस कहानी को साहित्य अकादमी से सम्मानित किया गया। इस कहानी पर 1966 में तीसरी कसम नाम से एक फ़िल्म बनाई गई। तो दोस्तों आंचलिक कहानी है, कथन सही है। ग्रामीण युवक हीरामन के निश्चल प्रेम का जीवंत चित्रण है, ये भी सही है। इस कहानी को साहित्य अकादमी ने सम्मानित किया, ये कथन गलत है। और छियासठ में इस पर तीसरी कसम नाम से फ़िल्म बनी, ये कथन भी बिल्कुल सही है। तो असत्य कथन है सी, आंसर होगा इस कथन का, इस प्रश्न का आंसर होगा सी। आगे चलते हैं। तीसरी कसम कहानी की मूल संवेदना संबंधित है प्रेम की निष्कपट, रहस्यमयी एवं उदात्त अभिव्यक्ति से, एक नर्तकी के प्रेम की अपेक्षा धन को अधिक महत्व देने से, नायिका हीराबाई के अतृप्त प्रेम से, हीरामन के लोक, लोकोपकारी व्यक्तित्व से। तो दोस्तों ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। हालाँकि कहीं-कहीं नर्तकी का प्रेम की अपेक्षा धन को महत्व देने का बिंदु भी है, लेकिन वो बिंदु कहानी की मूल संवेदना नहीं है। मूलतः कहानीकार वो उसको स्पष्ट नहीं करना चाहते। मूल संवेदना है प्रेम की निष्कपट, रहस्यमयी और उदात्त अभिव्यक्ति करना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए। अगला प्रश्न, महुआ घटवारिन को सौदागर ने खरीद जो लिया है गुरुजी, इस कथन में महुआ घटवारिन के द्वारा संकेत किया गया है किसकी ओर? प्रेम की ओर, हीरामन की ओर, हीराबाई की ओर या नर्तकी के नृत्य प्रेम की ओर। तो दोस्तों इस महुआ घटवारिन का संकेत हीराबाई की ओर है, तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, हीराबाई ने जाते समय हीरामन को कहाँ आने के लिए पूछा? मथुरा मेले में, बनैली मेले में, सिरपुर में या फॉरबिसगंज में? तो बनैली मेले में आने के लिए पूछा, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी। अगला प्रश्न, हीराबाई ने हीरामन को रुपए क्यों दिए? खाना खाने के लिए, गर्म चादर खरीदने के लिए, गाड़ी की मरम्मत कराने के लिए या नौटंकी का टिकट खरीदने के लिए? तो गर्म चादर खरीदने के लिए उसने पैसे दिए थे हीरामन को, तो आंसर होगा बी।
अगला प्रश्न, रेणु द्वारा रचित लाल पान की बेगम कहानी सर्वप्रथम किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? कहानी, साहित्य सुधानिधि, मर्यादा या सुदर्शन? तो ये कहानी सबसे पहले कहानी पत्रिका में प्रकाशित हुई थी और ये कहानी पत्रिका इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए। अगला प्रश्न, लाल पान की बेगम कहानी में लाल पान की बेगम किसे कहा गया है? जंगी की पुतोहू को, बिरजू की मां को, मखनी बुआ को या चंपिया को? तो बिरजू की मां को यहां लाल पान की बेगम कहा गया है। आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, लाल पान की बेगम कहानी मूलतः किस प्रकार की कहानी है? मनोवैज्ञानिक, यथार्थवादी, नगरबोध की या आंचलिक? जाहिर सी बात है एक आंचलिक कहानी है। आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, लाल पान की बेगम के मूल कथ्य के विषय में सत्य कथन है। एक स्त्री का की स्वाभिमान एवं आत्मसम्मान की चाह की अभिव्यक्ति, एक उपेक्षित नारी की पीड़ा की कहानी, एक बेगम के विचित्र व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति, एक आदिवासी स्त्री के संघर्ष की कहानी। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि यहाँ पर एक, एक स्त्री के स्वाभिमान और आत्मसम्मान की चाह की अभिव्यक्ति है। वो हर कीमत पर अपने आत्मसम्मान और स्वाभिमान को सुरक्षित रखना चाहती है और वो स्त्री है बिरजू की मां। तो आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से बिरजू की मां ने बलरामपुर नाच देखने जाने के विषय में कौन सी बात नहीं कही? वह गाड़ी से बलरामपुर नाच देखने जाएगी, वह चंपिया को छींट की साड़ी और बिरजू को पैंट पहनाकर बलरामपुर ले जाएगी, वह बिरजू के बप्पा को नया कुर्ती धोता कुर्ता धोती पहनाएगी, वह मीठी रोटी बनाएगी। तो उसने सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि ये बात उसने नहीं कही। मीठी रोटी बनाने की बात कही, चंपिया को छींट की साड़ी पहनाने की बात कही, बिरजू को पैंट पहनाने की बात कही और गाड़ी में जाने की भी बात कही, लेकिन ये बात उसने नहीं कही। तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, सर्वे के दौरान बिरजू के बप्पा को कितनी जमीन मिली? पांच बीघा, दो बीघा, सात बीघा या तीन बीघा? तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, उन्हें सर्वे के दौरान पांच बीघा जमीन मिली थी। आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, क्यों बिरजू की मां नाच देखने नहीं जाएगी क्या? यह प्रश्न बिरजू की मां से किसने पूछा? जंगी की पुतोहू ने, मखनी बुआ ने, बिरजू के बप्पा ने या राधे की बेटी सुनरी ने? तो ये प्रश्न मखनी बुआ ने उससे पूछा था, तो आंसर होगा बी। और ये कहानी के प्रारंभिक हिस्से का ही, शुरुआत में ही ये संवाद कहा गया है। आगे चलें, बिरजू के बप्पा मेले में जाने के लिए किसकी गाड़ी लेकर आए? कोयरी टोले की, बल्लू टोले की, कुंजी टोले की या मलदहिया टोले की? तो बिरजू के बप्पा मलदहिया टोले की गाड़ी लेकर के आए। आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, बलरामपुर का नाच देखने गाड़ी से कौन नहीं गया? जंगी की पुतोहू, रंगी, सुनरी, मखनी बुआ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर एक ऑप्शंस में थोड़ी सी, विकल्प में थोड़ी सी गड़बड़ है। रंगी की जगह यहाँ पर आप लिखिएगा चंपिया, अब देखते हैं, जंगी की पुतोहू गई, चंपिया गई, सुनरी गई, लेकिन मखनी बुआ गाड़ी से जाने की बात मखनी बुआ की नहीं हुई थी, तो यहाँ उत्तर होगा इसका डी। अगला प्रश्न, धानी रंग उसकी आँखों से उतरकर रोम रोम में घुल गया। यह धानी रंग था धान की बालियों का, चंपिया की साड़ी का, हरे भरे खेतों का या जंगी की पुतोहू की ओढ़नी का। तो ये धानी रंग था धान की बालियों का। आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, बिरजू की मां को लाल पान की बेगम किसने कहा? बिरजू के बप्पा ने, मखनी बुआ ने, सुनरी ने या जंगी की पुतोहू ने? तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, जंगी की पुतोहू ने उसे लाल पान की बेगम कहकर पुकारा। तो आंसर होगा डी। बिरजू की मां बेगम है, लाल पान की बेगम, यह तो कोई बुरी बात नहीं। हाँ, वह सचमुच लाल पान की बेगम है। इस कथन में बिरजू की मां के हृदय का कौन सा भाव व्यंजित है? अहंकार, सुरक्षित आत्मसम्मान, संकल्प या स्वार्थ? तो दोस्तों बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसको, इसका भाव यह है कि जिस आत्मसम्मान को वो दांव पर लगा हुआ, आहत होता हुआ देख रही थी और जिसकी वजह से उसकी नाराजगी दिन पर समय के साथ बढ़ती चली जा रही थी, अब वही आत्मसम्मान और स्वाभिमान उसका जब सुरक्षित हो गया तो वो अपने आप को लाल पानी की बेगम के रूप में स्वीकार करने लगी और उसे जो कटाक्ष लग रहा था लाल पान की बेगम का वाक्य अब उसे सही प्रतीत होने लगा। तो ये भाव है सुरक्षित आत्मसम्मान का। आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, बिरजू की मां के मन में अब कोई लालसा नहीं, उसे नींद आ रही है। यहाँ नींद आना संकेत करता है संतुष्टि की ओर, थकान की ओर, आराम की आवश्यकता की ओर या आत्मकेंद्रित होने की ओर। तो हम बात कर चुके हैं संतुष्टि की ओर संकेत करता है, तो आंसर होगा इसका ए। अगला प्रश्न, लालपान की बेगम का प्रतीकार्थ है सुंदर स्त्री, प्रभावशाली स्त्री, परोपकारी स्त्री या धनवान स्त्री। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। लालपान की बेगम का अर्थ प्रतीकार्थ है प्रभावशाली स्त्री, यानी आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, बिरजू की मां के प्रति ग्रामीण स्त्रियों के ईर्ष्या का कारण क्या था? संपन्नता, बैलगाड़ी, पाँच बीघा जमीन या उन्नत व्यापार। तो मूल कारण था पाँच बीघा जमीन। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, जंगी की पुतोहू रो क्यों रही थी? रंगी के बलरामपुर से न लौटने के कारण, बिरजू की मां के दुर्व्यवहार के कारण, जंगी के क्रोध के कारण या मांग टीका खो जाने के कारण। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। जब बलरामपुर का नाच देखने जाने का समय हो गया, गाँव की सभी स्त्रियाँ चली गईं और यहाँ तक कि सभी लोगों को, परिवार के लोगों को लेकर बिरजू की मां भी गाड़ी से जाने लगी। तब रंगी तब तक रंगी बलरामपुर से लौट कर नहीं आया और यही कारण है कि जंगी की पुतोहू को बहुत गहरी चोट पहुँची, उसकी भावनाएँ आहत हुई और उसने रोना शुरू कर दिया। तो रंगी के बलरामपुर से न लौटकर आने के कारण वो रो रही थी, क्योंकि अपने पति के आने पर ही उसके साथ वो बलरामपुर जा सकती थी। तो आंसर हुआ ए।
तो दोस्तों, ये हुआ हमारा आज का सत्र जिसमें हमने फणीश्वरनाथ रेणु की दो बहुत ही महत्वपूर्ण, विशेष तौर पर परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण कहानियों पर बात की, तीसरी कसम और लाल पान की बेगम। उम्मीद करती हूँ कि इन दोनों कहानियों का एक एक पक्ष, एक एक बिंदु आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और आप इन प्रश्नों के परीक्षा में सही जवाब दे पाएंगे। अगले सत्र के इंतजार में रहिए। नमस्कार।